तो भाई अवेंजर्स मूवी में जब Hulk और Thor की लड़ाई हुई थी तो Hulk बहुत ही ज़्यादा आसानी से Thor को डोमिनेट कर रहा था। लेकिन वही कुछ सालों बाद Thor रैग्नारोक मूवी आई और उसने पूरे का पूरा गेम ही पलट दिया। क्योंकि उस मूवी में Thor के पास म्योलनिर ना होने के बजाय उसने Hulk को बहुत बुरी तरीके से पेला। और इसकी वजह से हम जो Hulk के कट्टर फ़ैन हैं, उन्हें Thor के ऊपर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आया। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे अंदर Thor के लिए एक प्यार भी उमड़ रहा था, क्योंकि हम भूल नहीं सकते हैं भाई कि Thor is one of the strongest Avenger. लेकिन वही बात करते हैं comics की तो जब comics में Thor और Hulk की लड़ाई होती है तो कौन जीतता है? तो भाई मैक्सिमम टाइम तो Thor ही जीत जाता है। लेकिन एक बार जब इन दोनों की लड़ाई हो रही थी, तब Thor बहुत ही ज़्यादा डोमिनेट कर रहा था Hulk को, और वो अपने म्योलनिर से Hulk को मारा ही जा रहा था। लेकिन तभी जब Thor अपना म्योलनिर उठाता है उसको मारने के लिए, Hulk उसकी कलाई पकड़ करके उसके म्योलनिर से उसके सिर पे मार देता है। और Thor को म्योलनिर इतना तेज़ी से लगता है कि वो बंदा बेहोश हो जाता है।